नमस्कार, आज हम बात करेंगे ग्रहों की उच्च और नीच राशियों के बारे में। तो सबसे पहला ग्रह है सूर्य, जो कि मेष राशि में जाके उच्च की हो जाती है। मेष राशि मंगल की राशि है, इसमें सूर्य उच्च के भाव पे होते हैं, वो अपना फल पूर्ण फल दे पाते हैं। सूर्य तुला की राशि, जो कि शुक्र की राशि होती है, उसमें नीच के हो जाते हैं। जहाँ पे वो कमज़ोर और प्रभावहीन हो जाते हैं तो वहाँ पे ये अपना फल पूर्णता नहीं देख पाते हैं। दूसरे ग्रह हैं चंद्रमा। चंद्रमा वृषभ राशि में जाके उच्च के हो जाते हैं। वृषभ राशि शुक्र की राशि होती है, जहाँ पे ये अपना पूर्ण फल दे पाते हैं, और वृश्चिक राशि में जाके चंद्रमा नीच के हो जाते हैं। तीसरे ग्रह हैं मंगल। मंगल मकर, जो कि शनि की राशि है, यहाँ पे ये अपना उच्च का फल देते हैं और कर्क में जाके ये नीच के हो जाते हैं, तो यह फल नहीं दे पाते हैं। चौथे ग्रह हैं बुध। बुध कन्या राशि में उच्च के हो जाते हैं और मीन राशि, मीन की राशि जो कि गुरु की राशि है, नीच के हो जाते हैं। अगले जो हमारे ग्रह हैं वो हैं गुरु। उससे पहले बुध। बुध कन्या में उच्च के हो जाते हैं और मीन में जाके नीच के हो जाते हैं। गुरु की बात करें तो गुरु कर्क राशि में जाके उच्च के फल देते हैं, उच्च के हो जाते हैं, और मकर में, मकर जो कि शनि की राशि है, ये नीच के फल देते हैं, नीच के भाव हो जाते हैं। शुक्र मीन में जाके उच्च के हो जाते हैं, बलवान हो जाते हैं, पूर्ण फल देते हैं, एवं कन्या में जाके नीच के होके फलहीन हो जाते हैं। शनि तुला में पूर्ण फल देते हैं, मजबूत स्थिति में रहते हैं, एवं मेष में जाके ये निम्न फल देते हैं, नीच के हो जाते हैं। राहु धनु में जाके पूर्ण और मिथुन में जाके कमज़ोर हो जाते हैं, नीच के हो जाते हैं। उसी तरह केतु मिथुन में जाके पूर्ण हो जाते हैं और धनु में जाके ये कमज़ोर हो जाते हैं, नीच का फल देते हैं। आज के लिए इतना ही।